King Martin Luther को 1964 में Nobel Prize मिला। इसकी वजह उनकी civil rights movement थी। ये एक nonviolent movement थी जिसका बेसिक मकसद अफ्रीकन अमेरिकन्स को हकूक़ दिलवाना था। ये मूवमेंट 1950 में शुरू हुई, लेकिन इसकी हकीकत ये थी कि 1955 में रोज़ा पार्क्स नामी एक लड़की को अरेस्ट कर लिया गया। इस अरेस्ट की वजह ये थी कि उसने एक वाइट पर्सन यानी एक गोरे को सीट देने से इनकार कर दिया था। उस वक्त बसेस वगैरह में काले और गोरों की बहुत ज़्यादा सेग्रीगेशन की जाती थी। इसके जवाब में अफ्रीकन अमेरिकन्स ने बसेस वगैरह का बायकॉट कर दिया। तमाम अफ्रीकन अमेरिकन लोग सारा सफ़र चलकर तय करते या डिफरेंट ट्रांसपोर्ट के रास्ते यूज़ करते, लेकिन कोई भी बस का इस्तेमाल ना करता। इस सारी मूवमेंट को मार्टिन लूथर ने मैनेज किया था और एट the end जब बायकॉट तीन सौ इक्यासी दिनों तक चलता रहा तो सुप्रीम कोर्ट ने बसेस में रंग, नस्ल वगैरह की सेग्रीगेशन और फ़र्क को ख़त्म करने का ऑर्डर जारी कर दिया। लेकिन उन्नीस तक इस ऑर्डर पर बहुत कम अमल हुआ। ये वो दौर था जब अमेरिका में नस्ल परस्ती इस कदर थी कि लंच पॉइंट्स या पब्लिक प्लेसेस पे भी ब्लैक पीपल को सर्व भी नहीं किया जाता था। 1960 में सिट इन यानी बैठे रहो नाम की एक मूवमेंट स्टार्ट हुई। इस मूवमेंट में यूथ, स्टूडेंट्स और बहुत से लोगों ने प्रोटेस्ट वगैरह में हिस्सा लिया। होता ये था कि वो लोग किसी भी पब्लिक प्लेस पर जाते, यानी जो काले लोग थे वो पब्लिक प्लेस पर जाते और वहाँ जाके अपना कोई भी ऑर्डर प्लेस करते, लेकिन क्योंकि वहाँ काले और गोरों की सेग्रीगेशन थी तो उनको ऑर्डर नहीं दिया जाता, यानी कोई भी उनको सर्व नहीं करने आता। तो इस वजह से वो वहाँ बैठे रहते बैठे रहते यहाँ तक कि उनको अरेस्ट कर लिया जाता। इन सारे प्रोटेस्ट के बाद वहाँ पे पब्लिक प्लेसेस पे ब्लैक और वाइट का फ़र्क ख़त्म कर दिए गए या पहले से हालात बेहतर हो गए। इसके बाद जॉब्स में कमतर समझे जाना और वोट का हक ना होना भी नॉर्मल था। यानी उस वक्त तक सिर्फ वाइट पीपल यानी गोरे लोग ही वोट कर सकते थे। उन्नीस में एक मार्च हुई जिसमें किंग मार्टिन लूथर ने अपना फेमस स्पीच दी, यानी आई हैव अ ड्रीम। इस मार्च के बाद गवर्नमेंट और सारे सिस्टम पर एक प्रेशर बिल्ड हो गया जिसका मकसद civil rights के कानून को पास करना था। इस मार्च को मैनेज करने और सिट इन मूवमेंट में मार्टिन लूथर के एक अहम रोल की वजह से इन्हें Nobel Prize दिया गया। ये प्राइज़ इन्हें पीस यानी अमन में मिला क्योंकि इनकी सारी मूवमेंट नॉन वायलेंट थी। इनके सारे एहतजाज बिला किसी तोड़ फोड़ के किए गए थे। तो ये बेसिक वजह थी सिविल राइट मूवमेंट की जिस वजह से इनको Nobel Prize मिल गया। मज़ीद नोबेल इनाम याफ्ता लोगों के बारे में जानने के लिए ये प्लेलिस्ट फॉलो करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you very much.